आज इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं डिगर इंटर्वियू के बारे में कि जब रिगर का इंटर्वियू होता है तो उसमें किस टाइप का कोस्टेन अंसर पूछा जाता है तो चलिए आए जानते हैं तो फ्रेंट्स अगर आप रिगर नहीं हो या अगर आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को प्रेस कर दिजेगा और फ्रेंट्स अगर आपने अमारे एप इटर की पूरी जानकारी को इंस्टॉल अभी तक नहीं किया तो एप को इसमें जो है मैं इसका थोड़ा सा भी डर आपको नहीं रखना है ठीक है बिल्कुल जो है confidently आपको जाना है इंटर्वियू के लिए तो आएए सबसे पहले जब आप जाओगे अंदर घुसोगे रूम में तो वहाँ पे आपका रेजुम और उनके पास होगा तो आपसे जो है सबसे पहले वो पू आपका काम के बारे में पुछेगा कि आप इस फिल्ड में कितने दिन से है आपने कहां कहां पर काम किया है तो यहां पर आपको ध्यान देना है कि आपने जो उसको रेजुम दिया उनके हाथ में तो उसके हिसाब से आपको पूरा बताना है ठीक है ऐसा नहीं कि जो रेजु पूछ सकता है, कि आप जैनरल सेफटी के बारे में Key verschiedene चैनल सेफटी के बारे में बताएangen आपको बताना है, कि यह सेफटी के बारे में näउसे करते हैं direkt इस सेफटी के पर पर शेफटी इसे पर तुल्मेट ठीक है hand clothes उसके बाद यह jacket है radium का jacket और गोगल इतना चीज जो है यह safety equipment हो गया जिसको PPE बोलते हैं ठीक है या फिर PPE भी पूछ सकता है कि PPE के बारे में आपको क्या जानकारी है तो यही हो गया PPE मतलब personal protective equipment मतलब safety के बारे में आपको उन्हें बताना है क्योंकि safety जो है बहुत ही important है okay उसके बाद आपसे पूछ सकते हैं कि आप हाइट में काम करते हैं या नहीं तो आप उनको answer देंगे करता हूं okay तो वह पूछेगा कि हाइट safety के बारे में आप कुछ बताएं हाइट safety के बारे में आपको क्या information है क्या जानकारी है तो आपको बताना है कि minimum जो हम safety belt जो है करना चाहिए इसी तरीके से यह भी एक फॉल अरेस्टर है यह रोप में डाला जाता है ठीके तो यह सब के बारे में बताना है आपको और इसी तरीके से आप life line में जो है जहां पर मान लिजे कोई safety belt वगएरा अगर वहां पर hook करने का जगर नहीं तो इस तरीके का life line जो है यूज करते हैं तो यह सब बेसिक जो है आपको हाइट के बारे में बताना है ताकि उनको जो आइडिया लग सके कि आपको क्या मालूम है क्या नहीं तो उसके बाद आईए आगे देखते हैं तो नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे responsibility of rigor मतलब आप rigor हो तो आपका क्या जिमे सिटी है या नहीं ऐसा नहीं कि हमने यहाँ पर 50 टन का माल उठा दिया और क्रेन उतना का नहीं है तो यह आपको जो पहले identify कर लेना है कि जो हम material उठा रहे हैं उसका कितना weight है उसके बाद है inspection of lifting tools तो जो जो जितने भी tools हो गया जैसे decycle हो गया ceiling हो गया इसी तरीके से rope हो गया तो यह सब का जो inspection है वो आपको करना है वो आपको देखना है कि इसमें कुछ गणवड़ी है क्या इसमें कटा फटा तो नहीं है तो वो सब जो है आपको चेक करना है इसका जो checklist होता है वो आपको ready करना है उसके बाद हमारा right selection of the lifting tools मतलब कि जहां पर जो tool require है उसको use करना है ठीक है जैसे कि यहां पर example में देता हूं मालीजे यह कोई pipe है ठीक है तो इसको उठाना है तो इसमें हम यहां पर ceiling लगा के उठाएंगे web ceiling ठीक है तो यहां पर बहुत सारे लोग क्या करेंगे belt को जो है belt में फसा के और इसको आजमाना है जहां पर जिसका use है वह आपको करना है और इसके पहले आपको उसका मतलब precaution करना है मतलब वह उसका planning करना है तो यह सब आपका responsibility होगे as a rigor यह आपसे पूछ सकता है उसके बाद आपसे पूछ सकता है कि rigging और lifting के बारे में आप कुछ बताईए ठीक है तो उनको basically बताना है rigging मतलब होगे है rigor तो rigor का क्या काम होता है basically तो काम यही है कि कोई भी material है उसको securely एक जगह से दूसरे जगह लेके जाना या उसको उगर उसको लीफ्ट करना है securely उठाना थिक है उसके बाद उसको कंट्रोल करना है कि उपर में जाकर कहीं पर वो मतलब लड़े नहीं तो इस तरीके से आपको बताना है ठीक मतलब जो एक रिगर का जो काम होता है वो आपको आपको इस तरीके से बताना है gonna next है हमारे यहां तो क्यों Pvd जैस्ट करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर इसको को wire rope बोलते हैं उसके बाद है web sealing आब सकते हैं इसको बेंट को ठीक है उसके बात है में पास यहां पर डी सेकल और उसके बाद है यहां पर बोस सेकल अंद क्लाम ऑब सेकल का जो होrickता है धोड़ा जीक कुछ साथ है इसको इन एसको बोलत को दालका है ऊकर मारे ऊपर नाम और उसका फोटो दो यहां पर लगा दिया है इसको बोलते हैं ऑर यह देख सकते इसको टन्डबुन बकल मुलते हैं और यह रोब पुल्ली कि तो आहिए आगला है हमारे पास टैपस of lifting हुआ लिफ्टिंग Ой के तो देखिये सिंथिक हो गया है उसके लिफ्टिंग कितने फरकार के तो आपको बताब मतलब SWL मतलब safe working load Safe working load मतलब क्या है Safe working load मतलब हो गया Maximum load that can be lift by lifting tool Safely मतलब कोई भी मान लिजे Belt हो गया तो ये safely उठा सकता है उसी को SWL बोलते हैं मतलब सबका एक capacity होता है उठाने का तो maximum load जितना भी हो वो lift कर सकता है safely उसको हम SWL बोलते हैं मतलब यहाँ पर लिखा हुआ safe working load ठीक है तो उसी को SWL बोलते हैं safe working load उसको SWL बोलते हो next है मारे पास यहाँ पर color code of web ceiling ठीक है मतलब कि आपको color देखके पता करना है कि यह जो belt है कितना ton का है ठीक है तो देखिए पहला violet color मतलब बैंगनी का तो यह है 1 ton उसके बाद इसी तरीके से green है यह 2 ton है yellow ठीक है यह 3 ton है उसके बाद यह grey है तो यह 4 ton का है उसके बाद यह red है यह 5 ton यह bronze 6 ton blue 8 ton और यह दोनों orange 10 ton और 12 ton ठीक है तो belt पे आप जब देखोगे तो सभी belt सभी belt का एक एक color आता है तो आप color याद रखिएगा और उसी से आप बता सकते है कि यह कितना ton का belt है और दूसरा हो गया आप belt में देखोगे तो उसमें line बनी होती है तो belt में जितना line है वो उतना ton का होता है तो यह next देखते हैं उसके बाद यहाँ पे SWL of web ceiling मतलब web ceiling का हम safe working load कैसे पता करेंगे तो यहाँ पे पहला है by color coding मतलब जो भी मैंने आपको उपर में बताया वो मतलब color देखके पता कर सकते हैं कि इससे कितना ton उठाया जा सकता है यह दो by tag मतलब जब आप belt हो को देखोगे तो उसमें जो आपको एक tag मिलेगा तो उस tag में लिखा हुआ होता है कि यह कितना ton का 4 ton है 5 ton है ऐसी दरी लिखा रहता है तिसरा है by line मतलब कि line देखके भी आप पता कर सकते हो belt में आपको line मिलेगा जितना line है उतना ton का belt होता है तो आइए next देखते हैं उसके बाद यहाँ पे next है how much load can be lift by web ceiling of one ton ठीक है मतलब 1 ton का ceiling से आप कितना load उठा सकते हैं ठीक है तो simple सी बात है कि यहाँ पे आपको दीख नहीं रहा होगा बहुत ही छोटा है मैं इसका photo जो एड़ कर दूँगा आप देख लिएगा या app में मैं इसको डाल दूँगा बड़ा photo ठीक है तो यहाँ मैं समझाता हूँ अगर कोई भी ऐसे ceiling है ठीक है उसको अगर आप सीधा उठाते हो तो वह one ton उठाएगा ठीक है जैसे one ton का belt है तो यह one ton तक उठाएगा ओके लेकिन इसी को अगर हम ऐसे कर देते हैं मतलब ऐसे ring मार देते हैं और ऐसे करके उठाते हैं तो इसका weight जो है कम हो जाएगा और अब यह 800 kg तक ही उठाएगा ठीक है इसी तरीके से इसको अगर हम ऐसे कर देते हैं मतलब पूरा यू अगर हम 1.4 टन हो जाए मतलब कि यह 1.4 टन उठाएगा एक टन का बेल्ट है लेकिन यह 1.4 टन तक यह lift कर सकता है ठीक है इसी तरीके से इसको अगर angle हम change करते हैं ठीक है angle कम जादा करेंगे तो इसी तरीके से इसका weight भी कम जादा होगा ओके यहाँ पर फोटो में आप देखोगे तो आपको clearly समझ में आएगा ठीक है इसी तरीके से यहाँ पर अगर हम इस तरीके से दो calculate करेंगे तो यहाँ पर हमने formula लिग दिया ठीक है डी स्कॉयर इंटु एट तो डी स्कॉयर के जगा पर हम जो ceiling का dia है वो diameter यूज करेंगे और उसको जब calculate करेंगे तो हमारा जो ceiling का safe working load है वो हमें मिल जाएगा करेंगे तो फ्रेंट से इसका उपर मैंने जो separate एक वीडियो बनाया हुआ है और हमने एप में भी यह डाल के रखा हुआ है तो आप वहां से जाके इसको देख सकते हैं चेक कर सकते हैं तो आई आपको वीडियो जो अच्छा लगा होगा और आपको कुछ सीखने को मिला होगा तो वीडियो गर अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजेगा और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल का आगन को प्रेस कर दीजेगा मिल